हेलो दोस्तों, आज फिर से स्वागत है आपके अपने Home Art चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज फिर लेके आई हूँ मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर आइडिया, जो बचे हुए पीस से हम बहुत ही सुंदर सा एक Doormat बनाएंगे, जिसे बनाना बिल्कुल ही आसान है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस तरीके से कपड़े को रखेंगे, फिर हमें ऐसे कपड़े को रखते हुए ऐसे हम चार आंगल चौड़ा और चार आंगल ऐसे लंबा, ऐसे हमें कतरन को कट करना है। तो यहाँ से हम इस कतरन की कटिंग करेंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, हम एक एक को कट करेंगे तो ज़्यादा आसान रहेगा। अगर हम फोल्ड करके कटिंग करते हैं तो वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। तो इस तरीके से मैंने सबको काट लिया है। ये देखो, जो हमारे पास पीस थे उनको मैंने इस तरीके से कतरन बना ली है। अब हमें एक प्लास्टिक का थैला चाहिए। तो ये मैंने प्लास्टिक का थैला लिया है, इसको मैंने सर्कल के अंदर काट लिया है। इसके ऊपर अब हम एक सुंदर सा Doormat बनाएंगे, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कतरन को लेंगे, ऐसे फोल्ड करेंगे। देखो एक बार इस तरीके से हमें फोल्ड करना है। यहाँ पे फोल्ड करेंगे, फिर इसको सीलेंगे, फिर से कतरन को लेंगे इस तरीके से। देखो कतरन ली, इसको फोल्ड किया, फिर यहाँ पे रखा, फिर सिलाई की। देखो ऐसे कतरन को लो, फिर इसको फोल्ड करो। एक ही बार हमें कतरन को फोल्ड करते हुए कॉर्नर के ऊपर पट्टी को लगाना है। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें फर्स्ट राउंड को कंप्लीट करना है। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने फर्स्ट राउंड कंप्लीट कर लिया है। देखो कितना सुंदर लग रहा है। इसी तरीके से अब हम सेकंड राउंड लेंगे। किस तरीके से लेना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को एंड तक देखें, बीच में स्किप ना करें। तो आपको बताऊंगी किस तरीके से कतरन को इसके साथ अटैच करना है। देखो इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। जो हमने सिलाई लगाई है पहले उसको हम थोड़ा सा ऐसे इसको कवर कर लेंगे ताकि ये दिखे ना। देखो इस तरीके से कतरन को फोल्ड करो, यहाँ पे रखो। तो देखना आप ये कतरन सिलने के बाद में नीचे वाली जो सिलाई है वो बिल्कुल भी नहीं दिखेगी। इस तरीके से हम इसको रखेंगे। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड पास में जो छोटा सा बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ नए वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो ये देखो दोस्तों, इस तरीके से हम कतरन को फोल्ड करते हुए इसका नेक्स्ट राउंड कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने इसको इस नेक्स्ट राउंड में कंप्लीट कर लिया है। देखो अब हमें फिर से एक राउंड और लेंगे। इस तरीके से कतरन को फोल्ड करेंगे, ऐसे ही हम लगाएंगे। जैसे हमने फर्स्ट और सेकंड राउंड बनाया है सेम उसी तरीके से हमें ये थर्ड राउंड बनाना है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हम कतरन को फोल्ड करते जाएंगे और इसके ऊपर सिलाई करते जाएंगे।
जितना ये हमारा बीच का एरिया बचा है इसको हमें ऐसे ही कवर करके सिलाई से अटैच करना है इस तरीके से। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। तो ये देखो दोस्तों, मैंने इसको काफ़ी कवर कर लिया है प्लास्टिक के थैले को, कितना सुंदर लग रहा है देखो बनाने के बाद में। अब जो बीच का एरिया बचा है इसी को भी हम इसी तरीके से फोल्ड करते हुए सिलाई से कवर करेंगे। तो वैसे ही हमें कतरन को एक ही बार फोल्ड करना है। फोल्ड करते हुए यहाँ पे हमें एक ही बार सिलाई लगानी है। इस तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे। अगर फ्रेंड्स आप इसको एक कलर से बनाना चाहते हो तो आप इसको एक कलर से भी बना सकते हो, बट आपको मल्टी कलर बनाना है तो आप मल्टी कलर भी बना सकते हो। मल्टी कलर बनाएंगे तो इसके अंदर जो हमारे छोटे-छोटे पीस बचे हुए हैं कपड़े के, वो हमारे आसानी से काम में आ जाते हैं। ये देखो इस तरीके से हम कपड़े को फोल्ड करते जाएंगे और इसको सीलते जाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास में भी ऐसे बचे हुए टुकड़े पड़े हैं तो आप उसको ऐसे रीयूज़ करके एक सुंदर सा Doormat बना सकते हैं। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने जो बाकी का एरिया है वो भी कवर कर लिया है। इसके साथ ही हमारा Doormat बनकर तैयार हो गया है। कितना ही खूबसूरत लग रहा है बनाने के बाद में देखो। Bye friends, thank you for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।